अब बाज़ार से बिल्कुल भी लाने की ज़रूरत नहीं, घर पर रखे एक कप सूजी से आप ये टेस्टी और महंगी रेसिपी बना सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से। तो फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमने ले लिया है एक कटोरी सूजी, आप लोग देख सकते हो। अब सूजी को डालेंगे एक बाउल पे, तो हमने बाउल पर डाल दिया है। अब डालेंगे इसमें चुटकी भर नमक, जी हाँ चुटकी भर नमक, और हम डालेंगे आधे ग्लास से थोड़ा ज़्यादा दूध लिया है और थोड़ा थोड़ा करके हमें दूध डालना है, एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और चम्मच की सहायता से मिक्स करेंगे। इस प्रकार से थोड़ा थोड़ा करके डालते रहेंगे और चम्मच की सहायता से इसको मिक्स करते रहेंगे। तो हमें दूध को और सूजी को अच्छे से मिक्स कर लेना है, इस तरह का होना चाहिए। तो हमारा इस तरह का बनाने में आधे ग्लास दूध लगा है, ज़्यादा दूध नहीं लगा, आधा ग्लास लगा है। उसके बाद हमने 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखा था। 10 मिनट बाद सूजी इस तरह से हो चुकी है। तो हमने इस पर डाला है एक चम्मच घी और घी से इस तरह से घी डालकर हाथ से इस तरह से सूजी को अच्छे से मसलेंगे ताकि थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। आप लोग देख सकते हो थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी है, इसका डो अच्छे से लग चुका है, इस प्रकार का होना चाहिए। अब हम क्या करेंगे, इसकी दो लोइयाँ काट लेंगे और इस तरह से पेड़े टाइप बना लेंगे। तो हमने दोनों लोइयों की पेड़े टाइप बनाकर तैयार कर लेना है। तो देख लीजिए हमने एक लोई की पेड़े टाइप बना लिया है, दूसरी की भी बना लेते हैं। ये थोड़े से बड़े ही रखिएगा, छोटे मत रखिएगा। तो आप लोग देख सकते हो मैंने कितने बड़े बड़े रखे हैं। तो इसी प्रकार से आप लोगों को भी बनाना है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो हमने गैस पर तवा रख दिया है और तवे को थोड़ा सा गर्म होने दिए हैं। उसके बाद इसमें घी लगा दिए हैं पूरे तवे पे अच्छे से। अब एक लोई को लिए हैं हाथों से इस तरह से हमें लोई को फैलाना है। आप लोग देख सकते हैं इसी तरह से आप लोगों को भी फैलाना है। नीचे घी ज़रूर लगा लीजिएगा क्योंकि लोहे का तवा होगा तो थोड़ी सी वैसे दिक्कत हो सकती है। आप घी लगाएंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी, इसलिए मैंने नीचे घी लगा लिया है। अब इसको इस तरह से रोटी जैसे आकार का हमने फैलाकर तैयार कर लिया। आप लोग देख सकते हो ये अच्छे से गोल साइज में हो चुका है। तो अब हम क्या करते हैं, इसमें हमें छेद करना है। तो इस तरह से उंगली की सहायता से हम इस पर छेद कर देते हैं। छेद थोड़ा हमें दूर दूर करना है, तो इस तरह से दूर दूर हमें छेद कर देना है और पूरी रोटी पर छेद कर देना है। छेद हम क्यों कर रहे हैं? छेद हम इसलिए कर रहे हैं ताकि रोटी हमारी अच्छे से पके। अब हम क्या करेंगे, इन छेदों पर हमें थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा करके घी डालना है। तो इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा करके सब छेदों पर घी डाल देंगे।
इस तरह से पूरे छेदों पर घी भर देंगे बहुत ही आसानी से। और ये घी भरने से क्या रोटी अंदर से अच्छे से पकेगी और ये चिपकेगी भी ना। और ये हमने छेद किया इससे इसको स्टीम पूरे पे बराबर बहुत ही अच्छे से मिलेगी और ये बहुत अच्छे से ही पकेगी। तो अब क्या करते हैं, इसको दो से तीन मिनट मीडियम आंच पर पकने देते हैं। उसके बाद हम इसको पलट देंगे। तो यहाँ पर हमारे दो से तीन मिनट हो चुकी हैं। तो अब हम क्या करते हैं, रोटी को पलट देते हैं। तो पलटने में भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी, बहुत ही आसानी से पलट जाएगी। आप लोग देख सकते हो कितनी आसानी से पलट गई। अब दूसरी तरफ भी हम दो से तीन मिनट इसको सेकने देंगे। ज़्यादा हाई आंच मत कीजिएगा। तो दो से तीन मिनट हमने सेकने दिया, उसके बाद दूसरी तरफ से भी पलट दिया। अब दोनों तरफ अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लिया था। उसके बाद हम रोटी को निकाल लिए। इसी तरह से हम दूसरी रोटी भी बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसानी से बन जाएगी और कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो हमने दोनों रोटियां बनाकर तैयार कर लिया है। रोटियों को हम ठंडा होने दिए थे पाँच से सात मिनट। उसके बाद हम रोटियों को तोड़ लेते हैं। तो इस तरह से हम छोटे-छोटे पीसेस में इनको तोड़ लेते हैं। बहुत ही आसानी से टूट कर तैयार हो गई। अब हम क्या करते हैं, एक मिक्सर जार लेंगे। मिक्सर जार में रोटी को हम इस तरह से डालेंगे। डालने के बाद हमें इसका एक पाउडर बना लेना है। तो आप लोग देख सकते हो इस तरह का पाउडर होना चाहिए। तो पाउडर हमारा बनकर रेडी है। अब चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई रखे हैं और एक कप चीनी डाले हैं और एक कप चीनी के लिए हमने आधा कप इसमें दूध डाला है। अब अच्छे से मिक्स करेंगे और जब तक चीनी ना मेल्ट हो जाए तब तक हमें इसको चलाते रहना है। चीनी मेल्ट हो जाना है और हमें उसमें कुछ भी ना करना, सिर्फ चीनी को ही मेल्ट करना है। तो आप लोग देख सकते हो चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तब अब हम क्या करेंगे, जो हमने रोटी का पाउडर बना कर रखा है उसको यहाँ पर हम डाल देंगे। तो हमने इसको भी डाल दिया। डालने के बाद क्या करेंगे, इसको हमें मिक्स करना है। तो सारा हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। आप मेजरमेंट का खास ध्यान रखिएगा, तभी आपकी ये रेसिपी परफेक्ट बनकर तैयार होगी। तो आप लोग देख सकते हो हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर फूड कलर डालेंगे। येलो कलर का फूड कलर हम डाल रहे हैं। इसको देख लीजिए, थोड़ा सा हमने फूड कलर यहाँ पर डाल दिया है। इसको घोल कर डालिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वैसे मिक्स नहीं हो पाएगा अच्छे से, इसलिए मैंने घोल कर डाला है। अच्छे से मिक्स कर दिए। उसके बाद हमने डाला है एक चम्मच घी। घी से इसमें फ्लेवर और टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और स्वाद भी इसका और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा और इस मिठाई में शाइन भी आ जाएगी। इसलिए हम यहाँ पर एक चम्मच घी डालें। घी को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं इस पर।
तो आप लोग देख सकते हो हमने घी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और कहीं पे भी हमारा एक्स्ट्रा घी नहीं दिख रहा। अब हमने कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं, काजू और बादाम कट कर लिए हैं, उनको डाल दिए हैं। डालने के बाद उनको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि वो वो भी अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो आप लोग देख सकते हो ड्राई फ्रूट भी हमारे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर गैस को ऑफ कर देते हैं और इसको दूसरी प्लेट पर सर्व कर लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हो हमने इसको दूसरे प्लेट पर सर्व कर लिया। अब हमने इसको दो से तीन मिनट के लिए ठंडा होने दिया था। ठंडा होने के बाद हम क्या करते हैं, इसको हाथ से छू सकते हैं, तब हम इसके लड्डू बनाकर तैयार करें। तो आप लोग देख सकते हो मैं हाथ से छू सकती हूँ और मैंने इसके लड्डू बना रही हूँ। बहुत ही आसानी से ये लड्डू बन जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होती है और आसानी से बन जाते हैं और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी लगते हैं। इस तरह से आप लोग भी ज़रूर लड्डू बनाकर तैयार कीजिएगा। सारे लड्डू बनने के बाद मैंने उस पर बादाम इस तरह से लगा दिया था ताकि लड्डू और भी सुंदर लगे देखने में भी और खाने में तो टेस्टी हैं ही। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन आप सबको मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।